दो क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन हालांकि वेस्ट बंगाल जेई में पूछा गया है, लेकिन इसके जरिए आप Engineering Mathematics के टॉपिक्स को भी एक गो थ्रू कर सकते हैं और रिवीजन कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हमें सर्कल का इक्वेशन दिया हुआ है और इस चीज का वैल्यू निकालना है। तो हम इसके सॉल्यूशन पे बाद में आएंगे। सबसे पहले एक टॉपिक होता है रेक्टिफिकेशन, वो छोटा सा टॉपिक है इंटीग्रल कैलकुलस का। बेसिकली अगर लेंथ ऑफ कर्व निकालना है, कर्व का इक्वेशन दिया होगा, वहां से हमें dy by D x निकालना होता है। तो find dy by d x from given curve, given curve से हम dy by D x निकाल लेंगे और फिर उसके बाद उसके बाद लेंथ ऑफ कर्व निकालने के लिए एस से डिनोट कर रहे हैं लेंथ ऑफ कर्व। बेसिकली ये पेरीमीटर जो आपने पढ़ा होगा वही है। X1 से लेके x2 under root one plus जो आपने dy by D x निकाला था उसका स्क्वायर dx, यही से आपको लेंथ ऑफ कर्व मिल जाता है। ठीक है, अब डिपेंड करता है कि सर्कल के केस में कुछ ऐसा ही केस हो जाता है। इस क्वेश्चन में सर्कल का ही बात चल रहा है, तो सर्कल के केस में ये पोर्शन हमें मिलेगा अगर हम जीरो से ए इंटीग्रेट करें तो, तो उसको चार, अ, से मल्टीप्लाई करने पे आपको टोटल पेरीमीटर मिल जाता है। तो ये तो था बैकग्राउंड, लेकिन इसकी आवश्यकता नहीं है क्योंकि आपको बस इस इक्वेशन से dy by D x निकाल के यहाँ पुट करना था एग्जाम में, और वही होना भी चाहिए क्योंकि ये टॉपिक, अ, Engineering Mathematics का था। तो हम बेसिकली इस पे फोकस करेंगे, यहाँ से dy by D x निकालने का कोशिश। तो डिफ्रेंशिएट करें बोथ साइड, तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स, वाई स्क्वायर का two y d y by d x, तो उसको हम वाई वन लिख देते हैं, इक्वल्स टू ए स्क्वायर का जीरो, टू को फेंक दे उस तरफ, तो x plus y y one equals to zero, y y one equals to minus x, y one equals to minus x by y. Y one को ही हम कभी कभी बोल देते हैं d y by d x, तो ये है माइनस एक्स बाई वाई। अब निकालना है ये, तो जीरो से लेके a under root one plus d y by d x क्या है, x minus x by y, उसका स्क्वायर करेंगे तो x square by y square आएगा, और डी एक्स ये हो जाएगा जीरो से लेके a under root y square plus x square divided by y square. इसको हम बाहर ले सकते हैं, जीरो से a under root x square plus y square divided by y square. अब under root x square plus y square को हम क्या X square plus y square हमारे पास क्या है? ए स्क्वायर है। तो उसके जगह पे हम ए स्क्वायर रखेंगे तो ए स्क्वायर का root that mean simply a आएगा। तो उस ए को हम बाहर रख सकते हैं। यहाँ से इस चीज़ से हमें ए मिला। और सॉरी यहाँ पे ये y बाहर आएगा, y square root से बाहर आएगा तो y, तो one by y d x. अब x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हैं और y आ गया, ये तो आ, थोड़ा समस्या का बात है, इसीलिए हम वापस इक्वेशन पे जाते हैं। X square plus y square equals to a square, यहाँ से y square हो जाएगा a square minus x square, ठीक है, तो y हो जाएगा under root a square minus x square. तो a times zero से a one upon under root a square minus x square d x. अब one upon a square minus x square d x का Integration तो आपको पता ही होगा, sine inverse a, sorry sine inverse x by a from zero to a, ठीक है, पुट कर देते हैं वैल्यूज, तो a x के जगह पे a रखेंगे तो साइन इनवर्स वन आएगा which is pi by two, zero रखेंगे तो sine inverse zero which is zero, तो ये आ जाएगा ए पाई बाई टू। तो हमारा जो आंसर है वो सी आना चाहिए, और ये आना भी चाहिए था क्योंकि हमने बस इतने पोर्शन का लेंथ निकाला है और इसको आप फोर टाइम्स करें तो आप देखेंगे फोर टाइम्स करने पे टू पाई ए आ जाएगा, जो कि आना चाहिए क्योंकि हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि सर्कल का पेरीमीटर टू पाई आर होता है, तो इस पोर्शन का फोर टाइम करेंगे तो पूरा पेरीमीटर आ जाएगा which is two pi r. तो इस क्वेश्चन में हमें बस ये चीज पूछा था, तो इसीलिए आंसर हमारा हो जाएगा पाई ए बाई टू। तो ध्यान से देखें, हमने एक पोर्शन कवर कर लिया इंटीग्रल कैलकुलस का, जो कि छोटा सा पोर्शन है। इसमें फर्दर फिर कर्व ट्रेसिंग वगैरह का भी कुछ क्वेश्चन आता है, लेकिन बेसिक आइडिया बस इतना ही है कि लेंथ ऑफ कर्व निकालना हो तो इस चीज का यूज करें। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। ये भी पूछा तो गया है वेस्ट बंगाल JEE 2020 में, लेकिन इसको हम as a engineering mathematics topic भी पढ़ सकते हैं, जिसमें हायर ऑर्डर डेरिवेटिव के बारे में हम पढ़ते हैं, सक्सेसिव Differentiation. तो ये चीज़ देके हमें यहाँ तक तो पहुँचाने के लिए बोल ही सकता है, और कभी-कभी इसके बाद लेबनीज लगा के किसी इक्वेशन पर भी जाने को बोलेगा, तो उस तरह के क्वेश्चंस आपने किए होंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन के साथ। तो एक चीज़ तो पता ही है कि लॉग है तो लॉग x का पावर n base में a हो तो n jump करके सामने आता है, लॉग का तो यही फायदा है, तो n log x base में a हो जाता है, और कोई प्रॉपर्टी यहाँ पे यूज नहीं करेंगे। तो cos inverse y by b क्या हो जाएगा, n log x by n, ठीक है। अच्छा, कॉस को उधर फेंक देते हैं तो y बाई बी क्या हो जाएगा? Cos of n log x by n ठीक है? अच्छा b को भी उधर फेंक देते हैं तो y equals to b cos n log x by n. अब Differentiation का कार्य चालू करते हैं तो differentiating with respect to x एक बार करते हैं तो y one equals to cos का माइनस साइन जो भी अंदर में है वो एज इट इज हम लिख देंगे, ठीक है? अंदर जाएंगे तो अंदर हमारे पास n तो कांस्टेंट है, लॉग का डेरिवेटिव क्या होता है, जो भी लॉग के अंदर में उसको वन अपॉन करके लिख दे तो one upon x by n that means n by x, ठीक है। और अंदर जाएंगे तो x बाई एन मिलेगा तो उसमें वन बाई एन तो कांस्टेंट ही और x का हो जाता है वन, ठीक है। तो y1 क्या आ गया basically, minus b sine n log x by n, ठीक है। एक n कैंसिल कर देते हैं, इस x को इधर भेज देते हैं, ठीक है। हमारे पास अब एक n बच गया तो उसको यहां लिख देते हैं, ठीक है। अब again differentiating with respect to x, एक बार और डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। प्रोडक्ट रूल लगता हुआ दिख रहा है यहाँ पे, तो x as it is, y one का y two, y one as it is, x का वन इक्वल्स टू साइन का कॉस, तो माइनस बी कॉस जो भी अंदर में एज इट इज लिख दे। अंदर घुसेंगे ये ब्रैकेट मिलेगा तो n तो एज इट इज, लॉग के अंदर जो भी है उसको पलट के लिख दे n बाई एक्स, और अंदर जाएंगे तो x बाई एन मिलेगा तो one by n as it is, x का वन, ठीक है। और ये n भी तो आएगा एक, तो उसको भी लिख देते हैं, ठीक है। अब ध्यान से देखें तो ये n से ये n कैंसिल हो जाएगा, इस x को हम इधर भेज सकते हैं, x square y two plus x y one equals to n square है एक हमारे पास, एक माइनस साइन है और साथ में क्या है b cos n log x by n. इसको मैंने ब्रैकेट में इसलिए लिखा क्योंकि ये क्या है, ये y ही तो है, b cos n log x by n, तो इसके जगह पे y लिख सकते हैं, x square y one plus x y one equals to minus n square times y, इसको इधर ले आए, x square y one plus x y one plus n square y equals to zero. तो जो हमारा सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर ए है। ये क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होता है। अब इसी में अगर आपका मन हो तो यूज लेबनीज थ्योरम, क्योंकि इसी से आगे प्रूव करने वाला क्वेश्चन भी कर ही लेते हैं। लेबनीज थ्योरम, to differentiate n times with respect to x, ठीक है। तो इसका करेंगे x square as it is, y one का n टाइम्स करेंगे तो y n प्लस वन आएगा, plus n C one that means n, इसका एक कम करें तो वाई एन हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा, plus n C two that means n n plus one divided by two, n n minus one divided by two sorry, और वाई एन से हम पहुंच जाएंगे वाई एन माइनस वन तक, ठीक है। टू एक्स का डेरिवेटिव होता है टू, तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा। आगे जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि टू का डेरिवेटिव फिर जीरो हो जाता है। तो ये हमने बेसिकली किसका किया, फर्स्ट वाले का। दूसरे पे आते हैं, x as it is, y one का y n plus one plus n times, इसका एक कम करेंगे तो वाई एन हो जाएगा, एक्स का डेरिवेटिव वन, आगे जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि वन का derivative zero, plus n square, अब y को n टाइम्स डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वाई वन एन आएगा equals to zero. Like terms को कलेक्ट करते हैं तो वाई एन प्लस वन के साथ क्या क्या आ रहा है, वाई एन प्लस वन के साथ हमारे पास आ रहा है x square plus x, y n के साथ क्या आ रहा है, वाई एन अगर देखें तो two n x plus n आ रहा है, ठीक है। और वाई एन माइनस वन के साथ क्या आ रहा है, वाई, वाई एन के साथ टू एन एक्स तो आ ही रहा है, प्लस एन आ रहा है और प्लस एन स्क्वायर भी आ रहा है। इसके बाद वाई एन माइनस वन के साथ क्या आ रहा है, n square minus n equals to zero. ध्यान से देखें, वाई एन प्लस वन के साथ ये दोनों टर्म आया, वाई एन के साथ टू एन एक्स यहां से, एन यहां से और एन स्क्वायर यहां से, और वाई एन माइनस वन के साथ एन स्क्वायर माइनस एन आया। तो ये हमारे पास इक्वेशन भी बन के तैयार हो गया। हालांकि इस क्वेश्चन का ये डिमांड नहीं था, लेकिन Engineering Mathematics के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ऐसा क्वेश्चन भी कभी पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखें इसका। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।